नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।
हे दुर्गा माता, आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आपके इस वीडियो को जो भी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे उसके जीवन में कभी दुख दर्द मत आने देना। दोस्तों, नवरात्रि में किसी भी दिन चुपचाप मां दुर्गा का नाम लेते हुए गाय माता को खिला देना। ये एक चीज फिर देखना कैसे matadurga आपकी सभी समस्याओं का संपूर्ण रूप से अंत कर देती है। दोस्तों, नवरात्रि का पावन पर्व शुरू हो चुका है। ऐसे में हर कोई मां दुर्गा की कृपा पाना चाहता है, पर आज के इस समय में कई ऐसे लोग हैं जो अपनी समस्याओं से परेशान हैं पर उनका निवारण नहीं जानते। इसलिए आज हम आपको गुरु जी द्वारा बताए गए गाय माता से जुड़े एक ऐसे असरदार उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसको अगर आप इस शारदीय नवरात्रि में किसी भी समय कर लेते हैं तो मां दुर्गा आपसे खुश हो जाएगी और आपकी किस्मत चमक जाएगी और आपके घर से तुरंत ही हर प्रकार की गरीबी और हर प्रकार की समस्याओं का नाश हो जाएगा। दोस्तों, यह उपाय आपको जरूर करना चाहिए क्योंकि यही एकमात्र ऐसा उपाय है जो कि आपको जल्द से जल्द धनवान और मालामाल बना देगा। इसलिए इस आसान से असरदार उपाय को जानने के लिए वासियों को आखिर तक जरूर देखें। और दोस्तों, अगर आप भी अपने जीवन में माता रानी की कृपा पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय माता दी लिखना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, गाय माता के अंदर सभी देवी देवताओं का निवास माना जाता है, तो आप सुबह जो पहली रोटी बनाते हैं वो अगर गाय माता को खिलाते हैं तो सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। गाय माता को गुरु के साथ जोड़ा गया है, यानी गुरु ग्रह के साथ, बृहस्पति ग्रह के साथ। इसलिए नवरात्रि के दिन गाय माता को रोटी पर एक चुटकी हल्दी डालकर खिलाए तो सुख संपत्ति धन ऐश्वर्य बढ़ता है, दुष्ट ग्रह शांत हो जाते हैं। जो लोग मानसिक रूप से परेशान हैं वह गाय माता को रोटी पर थोड़ा सा गुण रखकर खिलाएं। ये तो सकारात्मक ऊर्जा आती है, टेंशन खत्म होती है, स्वास्थ्य अच्छा रहता है। और अगर आपको लगता है कि आपके सभी ग्रह खराब है तो ऐसे में गाय माता को पहली रोटी रोज खिलाएं, सभी ग्रह धीरे धीरे हो शुभ हो जाएंगे। कभी कभी जीवन में लंबे समय से कोई शुभ मंगलकारी नहीं हो रहे होते हैं, तब ऐसे में आप गाय माता को रोटी खिलाएं, गाय माता के मस्तक को छूकर अपनी मन्नत कहे प्रणाम करें, पैर छुए तो आपकी मन्नत जरूर पूरी होगी। तो यह था गाय माता को आप क्या खिलाए उसके बारे में, लेकिन गाय माता को क्या नहीं खिलाना चाहिए अब हम वो भी जान लेते हैं। दोस्तों, गाय माता को रोटी तो हर कोई खिलाता है, अब ये रोटी बासी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, यानी कि जो एक दिन की पहले की रोटी बनी रहती है और आप जो दूसरे दिन सुबह सुबह खिला देते हैं वो नहीं खिलानी चाहिए। कई बार आप रोटी बना लेते हैं और उस दिन गाय माता मिलती नहीं तो रोटी रखी रह जाती है, फिर वो अगले दिन गाय माता को खिलाने से गाय माता का अपमान माना जाता है।
वो रोटी बासी कहलाती है। इसीलिए गाय माता को एक दिन पहले की बची हुई रोटी कभी नहीं खिलानी चाहिए। सड़ी गली चीजें, खराब चीजें गाय माता को कभी नहीं खिलानी चाहिए, इससे घर में परेशानी आती है। और अगर आप ऐसा करते हैं तो अपनी आदत को बदल दीजिए, इससे घर में तकलीफें आती हैं। गाय माता को हरा चारा तो हर कोई खिलाता है। हरा चारा आप खिलाते समय एक बात का ध्यान रखिए, गाय माता को सबसे ज्यादा पीपल का पत्ता लोग खिलाते हैं, पर पीपल का पत्ता आप खुद से तोड़ कर मत खिलाना। दूसरी बात, आप घर में सब्जी लाते हैं तो सागा जाता है, तो उसमें से कुछ अच्छी चीजें तोड़ कर रख कर बचा कुछ आप गाय माता को ना खिलाए, आप जो देंगे वह गाय माता खा लेगी, लेकिन थोड़ी सी कुछ अच्छी चीजें मिलाकर गाय माता को खिला दीजिए तो ज्यादा फायदा होगा। गाय माता को दूध नहीं पिलाना चाहिए। आप दही चावल खिला सकते हैं, लेकिन दूध ताजा हो या बचा हुआ, परंतु गाय माता को भूल कर भी मत देना। तो तीन चीजें गाय माता को नहीं खिलानी चाहिए। एक तो बची कुची रोटी नहीं खिलानी चाहिए। कोई भी अनाज बच जाए तो उसे दूसरे दिन गाय माता को नहीं खिलाना चाहिए। जैसे बासी चावल, बासी बची कुची रोटी नहीं खिलानी चाहिए। और अगर आप चारा खिलाते हैं तो सड़क गला मत खिलाइए, और अगर खिलाते हैं तो उसके साथ कुछ अच्छी चीजें मिला लें। और गाय माता को दूध भी नहीं पिलाना चाहिए। तो ये चीजें गाय माता को बिल्कुल भी नहीं खिलानी है, नहीं तो घर में गरीबी आती है। माता लक्ष्मी आपके घर में वास करना छोड़ देती है। दोस्तों, चौरासी लाख योनियों के सफर करके आत्मा अंतिम योनि के रूप में गाय माता का रूप धारण करती है। गाय माता लाखों योनियों का वह पड़ाव है जहां आत्मा विश्राम करके आगे की यात्रा शुरू कर दी है। दोस्तों, गाय माता का कोई अपशकुन नहीं होता। जिस भू भाग पर मकान बनाना हो तो वहां पर अगर आप पंद्रह दिन के लिए गाय माता और बछड़ा बांध देते हैं तो वो जगह पवित्र हो जाती है। ऐसी जमीन से बहुत सारी असुर शक्तियां का नाश हो जाता है, क्योंकि गाय माता में सकारात्मक ऊर्जा का भंडार माना गया है। दोस्तों, गाय माता का मार्ग रोकना, अगर आप कहीं भी जा रहे हैं और गाय माता माता आपका मार्ग रोक दें तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। गाय माता और बछड़े का दर्शन एक साथ आपको हो जाए तो आपकी सफलता का प्रतीक माना जाता है। अगर आपके घर के आसपास गाय माता घूमती रहती है तो इसका मतलब है कि आपके घर से काफी सारे संकट अपने आप ही दूर होने वाले हैं और सुख समृद्धि पूर्वक जीवन आपको मिलता है। गाय माता के समीप अगर आप जाते हैं तो कई संक्रामक रोग, कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम आदि आश्चर्यजनक रूप से अपने आप ही बिना दवाइयों के ही नाश हो जाती है। अगर आपको गाय माता अचानक से पूंछ मार देती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है और काली चितकबरी गाय माता का ऐसा करना और भी ज्यादा शुभ माना गया है।
पंचगव्य जो होते हैं वह कई रोगों में लाभदायक है। पंचगव्य क्या होते हैं? गाय माता के दूध, दही, घी, मूत्र और गोबर, इन सभी को शरीर की रोग निरोधक क्षमता को बढ़ाकर रोगों को दूर करने वाला माना गया है। ऐसा कोई रोग नहीं है जिसका इलाज पंचगव्य से नहीं किया जा सकता। दोस्तों, आज के समय में लोग गाय माता माता की पूजा करने के बजाय, उनका सही उपयोग करने के बजाय उनको काट कर मारकर खाना ज्यादा पसंद करते हैं। शायद ये सुनकर आपको बुरा तो जरूर लगेगा, पर यह सच है। और गाय माता को रोटी देने से न केवल सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है बल्कि बरकत होने लगती है। अगर आप गाय माता को पाल सके तो अच्छी बात है, लेकिन आज के मॉडल युग में जहां लोगों को शायद खुद के घर में रहने की जगह नहीं है, ऐसे में गाय माता को रखना थोड़ा कठिन और महंगा हो सकता है। ऐसे में आप गाय माता को रोटी तो दे ही सकते हैं, कम से कम रोटी देकर आप सुख समृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं, आपके घर में बरकत होने लगती है। हमारे बुजुर्ग हमेशा कहते आए हैं कि गाय माता को रोटी खिलाना चाहिए, लेकिन समय के चलते गाय माता की सेवा हर कोई नहीं कर पाता। कम से कम रोटी तो आप खिला ही सकते हैं। अगर रोटी भी नहीं खिला सकते तो जैसे काफी सारे जो हमारे भाई बहन विदेशों में रहते हैं तो उनको गाय माता नहीं मिलती है। वह पूछते हैं कि हम कैसे गौ सेवा करें। आप ऐसा कर सकते हैं, आप गाय माता के नाम के पैसे निकालते जाए और फिर आप चाहे तो कभी इंडिया आए तो आप गौशाला में दान दे दें, या फिर आप चाहे तो वहीं पर किसी गरीब को गाय माता के नाम की रोटियां खिलाए, या फिर किसी भी अनाथ आश्रम में चले जाएंगे, किसी वृद्धाश्रम में चले जाएं, किसी भी दूसरे सफेद पशु को आप भोजन कराएं, यह भी आपके लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। कम से कम रोटी जरूर खिलाएं। दोस्तों, हमारे देश में कई जगह देखा गया है और कई लोगों का प्रश्न आता है कि हम झूठी रोटी गाय माता को देते हैं, क्या ये सही है या गलत है? हम झूठा खाना, बचा हुआ खाना गाय माता को खिलाते हैं, यानी कि जो बच जाता है वो गाय माता के हवाले कर दिया जाता है। तो आपको बता दें दोस्तों, रामायण काल में गाय माता माता को एक श्राप मिला था, उसी वजह से आज उनके साथ ऐसा हो रहा है। उसी श्राप की वजह से गौ माता में देवी देवताओं का वास होने के बाद भी उनको झूठा खाना पड़ता है। यहां तक कि गाय माता पॉलीथीन भी खाती है। हालांकि यह किसी भी लिहाज से सही नहीं है। आपको बता दें, वाल्मीकि रामायण में सीता द्वारा पिंडदान देकर दशरथ की आत्मा को मोक्ष मिलने का संदर्भ आता है। जो लोग जानते होंगे वो जानते हैं कि वनवास के दौरान भगवान राम, लक्ष्मण और सीता मां पितृपक्ष के दौरान श्राद्ध करने के लिए गया धाम पहुंचे। वहां श्राद्ध कर्म करने के लिए जरूरी सामग्री जुटाने राम और लक्ष्मण तो चले गए और सामान लेकर नहीं आए। इधर दोपहर हो गई, पिंडदान का समय निकलता जा रहा था। सीता मां घबराने लगी। तभी दशरथ की आत्मा ने पिंडदान की मांग कर दी।
अब गया जी के आगे फाल्गुनी नदी पर अकेली सीता जी मुश्किल में पड़ गई। उन्होंने फाल्गुनी के साथ वट वृक्ष, केतकी के फूल और गाय माता को साक्षी मानकर बालू का पिंड बनाया और स्वर्गीय राजा दशरथ अपने ससुर के नियमित पिंडदान कर दिया। थोड़ी देर में जब भगवान राम और लक्ष्मण लौटे तो उन्होंने कहा कि समय निकल जाने के कारण मैंने पिंडदान कर दिया, बिना सामग्री के पिंडदान कैसे हो सकता है? इसीलिए राम जी ने सीता मां से इसका प्रमाण मांगा। तब सीता मां ने कहा कि जो फाल्गुन नदी के रेत है, केतकी के फूल हैं, गाय माता और वटवृक्ष है, जो मेरे द्वारा किए गए श्राद्ध कर्म की गवाही दे सकते हैं। इतने में फाल्गुनी नदी, गाय माता और केतकी के फूल तीनों इस बात को मुकर गए और उन्होंने कहा, सीता मां झूठ बोल रही है, सिर्फ वटवृक्ष ने सही बात कही। तब सीता जी ने दशरथ का ध्यान करते हुए उनसे ही गवाही देने की प्रार्थना करी। दशरथ जी ने सीता मां की प्रार्थना को स्वीकार करके घोषणा की थी, एंड वक्त पर सीता ने मुझे पिंडदान कर दिया। इस पर राम आश्वस्त हुए, लेकिन तीनों गवाहों द्वारा झूठ बोलने पर सीता जी उनसे क्रोधित हो गईं और उन्हें श्राप दिया और फाल्गुन नदी से कहा कि जा, तेरा नाम सिर्फ नदी रहेगा, लेकिन तुझ में पानी कभी नहीं रहेगा। इस कारण आप भी जानते होंगे, जो लोग जानते हैं फाल्गुन नदी आज भी गया में सूखी ही रहती है। गाय माता को श्राप दिया कि तू पूजा होकर भी लोगों का झूठा खाएगी और केतकी के फूल को श्राप दिया कि तुझे पूजा में कभी नहीं चढ़ाया जाएगा। वट वृक्ष को सीधा मां ने आशीर्वाद दिया कि उसे लंबी आयु की प्राप्ति होगी और दूसरों को छाया प्रदान करेगा तथा पतिव्रता स्त्री तेरा स्मरण करके अपने पति की दीर्घायु की कामना करेंगी। यही कारण है गाय माता को आज भी झूठा खाना पड़ता है। केतकी के फूल को पूजा से दूर रखा जाता है। फाल्गुन नदी के तट पर जल नहीं है। सीता कुंड में पानी के अभाव में सिर्फ बालू या रेत में पिंडदान किया जाता है। दोस्तों, शास्त्रों के मुताबिक गाय माता माता में सारे देवी देवता निवास करते हैं। तैंतीस कोटि देवी देवता और पितरों का निवास होता है। अगर आप किसी भी मंदिर में नहीं जा सकती, पूजा पाठ नहीं करते, कहीं जाकर के ग्रह दोषों का उपाय नहीं कर सकते, तो आपको गाय माता को एक रोटी जरूर खिलानी चाहिए। हमेशा कहते हैं कि पहली रोटी गाय माता को अगर आप भी खिलाते हैं तो आप दुनिया के सारे सुखों को प्राप्त कर सकते हैं। आपने अक्सर सुना होगा कि रसोई में पहली रोटी जो भी बने गाय माता को दे देनी चाहिए। हर रोज गाय माता को एक रोटी देने से आपके जीवन के सभी दुख दर्द दूर हो जाते हैं। खाना बनाते वक्त हमेशा पहली एक रोटी गाय माता की निकाल दें। इसके बाद ही परिवार के सभी सदस्यों के लिए आपको रोटियां सेंकने चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि गाय माता की उस रोटी में थोड़ा सा हल्दी मिला दें। इससे गाय माता को रोटी खिलाने का अपार फल प्राप्त होता है। अगर गुरुवार का दिन हो तो एक लोई लें, ले सने हुए आटे की लोई बना लें और उसमें हल्दी मिलाकर गाय माता को खिला दें।
आपके जीवन में शुभता आती, वैभव आता है, धन संपत्ति तथा शक्ति का वास होता है। आप जो भी हासिल करना चाहते हैं जिंदगी में, तो आप देखेंगे कि आपको मिनटों में हासिल हो जाता है। तो दोस्तों, ये थे गाय माता से जुड़े कुछ उपाय जो आपको इस नवरात्रि में जरूर करने चाहिए। वहीं दोस्तों, matadurga को लौंग का जोड़ा सबसे प्रिय है और उनकी पूजा में लौंग चढ़ाने का विशेष महत्व माना जाता है। नवरात्रि में लौंग के जोड़े के उपाय बहुत ही असरदार माने जाते हैं, इसलिए आइए आपको बताते हैं इससे जुड़े कुछ खास उपाय। आर्थिक संकट दूर करने के लिए लौंग का उपाय। नवरात्रि में matadurga को प्रसन्न करने के लिए एक पीले कपड़े में लौंग का एक जोड़ा रखकर उसके साथ पांच इलायची और पांच सुपारी रखकर matadurga को अर्पित करें। उसके बाद अगले दिन सुबह स्नान करके यह सामग्री कपड़े सहित अपनी तिजोरी में रख दे। ऐसा करने से आपके घर में सुख समृद्धि बढ़ेगी और matadurga प्रसन्न होकर आपको आर्थिक रूप से संपन्न बनाएगी। नौकरी के लिए काफी दिन से हैं परेशान। अगर आप कई दिनों से नौकरी को लेकर परेशान हैं और काफी मेहनत करने के बाद भी आपको मनचाही नौकरी नहीं मिल पा रही है, तो नवरात्रि में रोजाना लौंग का एक जोना अपने सिर के ऊपर से सात बार उतारकर matadurga के चरणों में अर्पित कर दें। ऐसा करने से आपकी नौकरी से संबंधित सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी और आपको मनचाही नौकरी मिल जाएगी। राहु केतु के अशुभ प्रभाव को दूर करने के लिए उपाय। नवरात्रि में राहु केतु के अशुभ प्रभाव से मुक्ति पाने के लिए हर रोज लौंग का एक जोड़ा शिवलिंग पर अर्पित करें। ऐसा करने से भगवान शिव की कृपा आप पर होगी और कुंडली से राहु केतु के अशुभ प्रभाव दूर होंगे। रोजाना करें लौंग कपूर का धुआं। नवरात्रि के नौ दिनों में रोजाना लौंग और कपूर का धुआं पूरे घर में रोजाना करने से आपके घर से अशुभ ऊर्जा और नकारात्मकता दूर होती है। रोजाना सुबह नौ दिनों तक इस उपाय को करने से आपके घर से सभी प्रकार की नकारात्मकता कम होती है। दोस्तों, अब हम आपको राशि अनुसार कुछ सरल उपाय बताने जा रहे हैं जिससे आप matadurga को खुश कर सकते हैं। मान्यता है कि इन सरल उपायों से मां अपने भक्तों पर हमेशा मेहरबान रहती है और जातक के सभी कष्ट दूर करती है। मेष मेष राशि वालों का स्वामी ग्रह मंगल है। इन्हें नवरात्रि के दौरान सिद्धि कुंजिका स्तोत्र का पाठ करना चाहिए और गरीबों की मदद करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से matadurga की कृपा हमेशा बनी रहती है। वृष वृष राशि के लोगों का स्वामी ग्रह शुक्र है। मान्यता है कि नवरात्रि के दौरान सप्तश्लोकी दुर्गा का पाठ करने से जातक के जीवन की सभी समस्याएं दूर होती हैं। मिथुन मिथुन राशि के जातकों का स्वामी ग्रह बुध है। इन राशि वालों को दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से गृह क्लेश से मुक्ति मिलती है और शत्रुओं से छुटकारा मिलता है। कर्क कर्क राशि के जातकों का स्वामी ग्रह चंद्रमा है।
नवरात्रि के दौरान इन्हें मां दुर्गा के साथ भगवान शिव की भी पूजा करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से धन वैभव बढ़ता है और घर में खुशहाली आती है। सिंह सिंह राशि के लोगों का स्वामी ग्रह सूर्य है। इस राशि के जातक नवरात्रि के नौ दिनों तक सिद्ध कुंजिका स्तोत्र या रामचरित्र मानस का पाठ कर सकते हैं। मान्यता है कि ऐसा करने से मां दुर्गा के साथ भगवान राम भी प्रसन्न होते हैं। कन्या कन्या राशि के व्यक्तियों का स्वामी ग्रह बुध है। नवरात्रि में रोजाना इन्हें दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से सभी कार्यों में सफलता मिलती है और जीवन की बाधाएं दूर होती हैं। तुला तुला राशि के लोगों का स्वामी ग्रह शुक्र है। इन्हें नवरात्रि के दौरान सप्तश्लोकी दुर्गा का आठ बार पाठ करना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा करने से धन दौलत और मान सम्मान में वृद्धि होती है। वृश्चिक वृश्चिक राशि के व्यक्तियों का स्वामी ग्रह मंगल है। नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती और रामचरितमानस का पाठ करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से इन्हें सुख सौभाग्य का वरदान मिलता है। धनु धनु राशि के लोगों का स्वामी ग्रह बृहस्पति है। नवरात्रि के दौरान धनु राशि के लोग दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। कहा जाता है कि ऐसा करने से घर में सुख शांति आती है और जीवन में क्लेश से मुक्ति मिलती है। मकर मकर राशि वालों का स्वामी ग्रह शनि है। नवरात्रि में सिद्धि कुंजिका स्तोत्र या सप्तश्लोकी दुर्गा का नौ बार पाठ करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से माता रानी प्रसन्न होती हैं और अपनी कृपा बनाए रखती है। कुंभ कुंभ राशि के व्यक्तियों का स्वामी ग्रह कुंभ है। कुंभ राशि के लोगों को नवरात्रि में राम रक्षा स्तोत्र और मां दुर्गा के नामों का स्मरण करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन के सभी संकट दूर होते हैं। मेन मेन राशि के जातकों का स्वामी ग्रह बृहस्पति है। इन्हें नवरात्रि के दौरान दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से घर में सुख शांति और खुशहाली आती है। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जय माता दी।